Hi friends, welcome back. आज मैं बात करूंगा campus activewear का। इस स्टॉक को डिस्कस करने का रीज़न है कि, अ, मेरे पास बहुत सारी क्वेरी थी कि, अ, मनीष भाई हमें कैसे पता चलेगा कि, अ, campus activewear ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा, इस स्टॉक में हमारी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। इन सारी चीज़ों को आज के इस ट्रेडिंग सेशन में सीखने की कोशिश करेंगे। लेकिन ये बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, मेरा पर्पस आपको सिर्फ और सिर्फ सिखाना है। कोई भी स्टॉक ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा ये आपको सिर्फ उसका फंडामेंटल, सिर्फ उसका चार्ट बताएगा और कोई भी यहाँ पे आपका फ्रेंड नहीं है जो आपको आकर बताए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको, अ, ट्रेडिंग व्यू के ऊपर मेहनत करनी है, जैसे मैं करता हूँ। अगर आप देखोगे तो मेरे पास ये, अ, मल्टीपल वॉच लिस्ट हैं, इसमें से जितने भी सारे स्टॉक हैं उनको मैं एक एक करके देखता हूँ ताकि कोई भी स्टॉक मुझसे बॉटम में मिस नहीं हो। पैसा मेरा है तो मेहनत मुझे करना है, मेरे बदले कोई, अ, ट्रेडिंग व्यू पे और स्कैनर पे जाकर मेहनत नहीं करेगा। ये हो गई पहली बात। दूसरी बात, campus activewear को अगर आप सर्च करोगे तो तीन महीना पहले, अ, मैंने एक वीडियो बनाया था कि campus activewear में, अ, मेरी स्ट्रेटजी क्या है। इस वीडियो को आप जाकर देखना, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। मैंने इस स्टॉक को, अ, जब डिस्कस किया था उस समय इसका प्राइस टू नाइन्टी सिक्स रुपीज़ था। एक बड़ी रैली आई थी, बड़ा कैंडल बना था। अ, उस समय मैंने ये बताया था कि यहाँ पे फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन हो चुका है, यहाँ पे निचले लेवल पे मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न बन चुके हैं, यानी अब ये स्टॉक फर्दर नीचे नहीं जाएगा, ऐसा टेक्निकल बता रहा है। इस समय 296 पे, अ, अगर आप देखें तो ये जो स्टॉक है अभी 329 के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो मैंने दो चीज़ें बताई कि, अ, अ, फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन हो गया था और उसके साथ साथ निचले लेवल पे मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न का यहाँ पे कंफर्मेशन हो चुका था, जो ये बता रहे थे कि स्टॉक में एक बड़ी रैली है। अभी हम campus activewear को एक बार फिर से, अ, डिटेल analysis करेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे फर्दर क्या हो सकता है। ओके, तो सबसे पहले यहाँ पे आपको लेना है डेली टाइम फ्रेम का चार्ट पैटर्न। स्विंग ट्रेडिंग के लिए मुझे डेली टाइम फ्रेम ही पसंद है। अब आपको देखना है कि यहाँ पे हो क्या रहा है। तो अगर आप देखोगे तो ये जो स्टॉक था एक बड़े डाउन ट्रेंड में था। अब हमें कैसे पता चलेगा कि, अ, ये जो डाउन ट्रेंड है, ये, अ, जो लगातार स्टॉक नीचे आ रहा है वो फर्दर नीचे नहीं जाएगा, ये कौन बताएगा? तो ये बताएगा एक टेक्निकल टूल होता है जिसको बोलते हैं फॉलिंग वेज। फॉलिंग वेज को कैसे ड्रॉ करते हैं पहले हम इसको सीख लें। फॉलिंग वेज को ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना है, जो मेजर रेसिस्टेंस हैं उनको आइडेंटिफाई करना है। हमारे पास कम से कम दो मेजर रेसिस्टेंस होने चाहिए मिनिमम। तो मैं यहाँ से ये और ये इनको लेकर इस तरीके से एक लाइन को ड्रॉ करता हूँ। तो अगर आप देखोगे तो हमारे पास एक, दो, ये भी एक तरीके से रेसिस्टेंस ही है, तीन, यहाँ पे ये हमारे रेसिस्टेंस हो गए, ठीक है। इसको बोलते हैं हम रेसिस्टेंस की लाइन।
दूसरा लाइन और ड्रॉ करना है, उसको हम बोलेंगे सपोर्ट की लाइन। अगेन हमारे पास दो या दो से ज़्यादा सपोर्ट होने चाहिए। तो मैंने यहाँ पे जो दो मेजर सपोर्ट हैं उनको यहाँ से लिया और इस तरीके से मैंने एक लाइन को ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा फॉलिंग वेज कंफर्म हो गया। फॉलिंग वेज को ड्रॉ करते समय कुछ चीज़ों को ध्यान रखना है। हमें देखना है कि फॉलिंग वेज में जब भी हम ड्रॉ कर रहे हैं तो टॉप से कितनी गिरावट है। मिनिमम 30 टू 40 परसेंट की गिरावट अगर मिड कैप और स्मॉल कैप में है तो एक्यूरेसी हाई हो जाएगी। यहाँ पे आप देखोगे तो ये 66 परसेंट है, तो यहाँ पे जो एक्यूरेसी है वो काफ़ी हाई हो जाएगी। ओके, तो ये जो पैटर्न आपको दिख रहा है एक फॉलिंग वेज के रूप में है, इसीलिए इसका नाम फॉलिंग वेज है। फॉलिंग वेज कैसे ड्रॉ करते हैं मैंने आपको बता दिया। रेसिस्टेंस को आइडेंटिफाई करने हैं, दो मिनिमम होने चाहिए, उनको लेकर लाइन ड्रॉ कर दो। सपोर्ट को आइडेंटिफाई करो, जो मेजर सपोर्ट है उनको लेकर अगेन लाइन ड्रॉ कर दो, ठीक है। अब हमें फॉलिंग वेज को ड्रॉ कर दिया, अब हमें देखना है कि जहां पे प्राइस इस रेसिस्टेंस की लाइन को कट करता है वहां पे हमें अलर्ट हो जाना है, यानी यहाँ से जो स्टॉक है अब फर्दर नीचे नहीं जाएगा, ये बताता है फॉलिंग वेज का कंफर्मेशन। तो यहाँ पे ये जो कैंडल आप देख रहे हो, ये कैंडल, ये कैंडल, ये कंफर्मेशन कैंडल है कि स्टॉक नीचे नहीं जाएगा। लेकिन कभी भी हमें सिर्फ फॉलिंग वेज के सहारे किसी भी स्टॉक को बाय नहीं करना है, थोड़ा समय दे दो, ऐसा नहीं है कि भाग कर बाय करना है, रुक जाओ और भी कंफर्मेशन होने दो। तो और कंफर्मेशन कहाँ से मिलेगा? और कंफर्मेशन मिलेगा हमें निचले लेवल पे मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न जब बनने लगेंगे। अब निचले लेवल पे मल्टीपल बुलिश चार्ट पैटर्न कैसे बनते हैं इसको मैं आपको बताने के लिए इनको हटाऊंगा मैं, ठीक है। ये मैंने यहाँ से हटा दिया। तो अगर आप देखोगे तो निचले लेवल पे यहाँ पे आप देखो ये जो है यहाँ पे ये कैंडल्स बन रहे हैं, ये, ये सॉरी ये पैटर्न बन रहा है, इसको बोलते हैं इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर। ये क्या है? ये बुलिश चार्ट पैटर्न है। उसके ऊपर अगर थोड़ा सा जाते हैं यहाँ पे तो आपको यहाँ पे एक और भी पैटर्न दिख रहा है, ये देखो, ये, ये भी इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर है, ये भी बुलिश चार्ट पैटर्न है। तो यहाँ पे हमें मल्टीपल चार्ट पैटर्न के कंफर्मेशन मिल रहे हैं। तीन महीना पहले जब मैंने 296 के ऊपर इस स्टॉक को कवर किया था कि यहाँ से एक रैली है, तो इन्हीं सारी चीज़ों का मैंने कंफर्मेशन लिया था। तो हमें यहाँ पे क्या पता चला कि फॉलिंग वेज ने कंफर्म कर दिया, क्या पता चला कि यहाँ पे इनका कंफर्मेशन है बुलिश चार्ट पैटर्न का निचले लेवल पे सबका कंफर्मेशन है। तो इससे क्या होता है कि जब कन्विक्शन है वो हाई हो जाता है। उसके अलावा अगर हम करंट सिचुएशन की बात करें तो यहाँ पे एक बेहतरीन कैंडल स्टिक का फॉर्मेशन हुआ है। मैं इसको आपको दिखाऊं, अगर आप देखोगे तो यहाँ पे बॉटम में ये बना है, ये जो कैंडल का ये, ये जो तीन कैंडल से मिलकर बना है, ये एक बुलिश कैंडल स्टिक पैटर्न है। इसको बोलते हैं मॉर्निंग स्टार। ये जब भी बॉटम में फॉर्म होता है इसका मतलब ये है कि अब जो डाउन ट्रेंड था वो ओवर हो चुका है, अब यहाँ से अप ट्रेंड की शुरुआत है। अब मॉर्निंग स्टार कैसे बनता है इसको भी मैं आपको बता दूं। मॉर्निंग स्टार तीन कैंडल स्टिक से मिलकर बनता है। ये होता है पहला, ये होता है दूसरा और ये होता है तीसरा।
इसको और डिटेल में समझाने के लिए मैं आपको एक छोटा सा पीपीटी दिखाता हूँ। ये है मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न, जो आपको ये डे वन, डे टू और डे थ्री ये जो सर्किल में है, ये जो कैंडल स्टिक पैटर्न है तीन कैंडल से मिलकर बनता है। ये डाउन ट्रेंड में फॉर्म होता है, ये बॉटम में फॉर्म होता है। इसमें क्या होगा, जो ये पहला कैंडल होगा डे वन, ये एक बड़े डाउन ट्रेंड में होगा। अगले दिन, दूसरे दिन जो ये डे टू देख रहे हो वहाँ पे एक कैंडल बनेगा, लेकिन इसमें क्या होगा कि यहाँ पे जो बायर्स होंगे वो बॉटम में बाय करना शुरू कर देंगे। बियर्स नीचे ले जाने की कोशिश तो करेंगे, लेकिन बायर्स यहाँ पे एग्रेसिव हो जाएंगे और यहाँ पे वो बाय करके इसको ऊपर जाकर क्लोज करेंगे। तो डे टू में जो कैंडल बनता है वो या तो डोजी बनेगा या बुलिंग या फिर वो एक स्पिनिंग टॉप बनेगा। ध्यान से सुनना, या, या तो वो डोजी बनेगा, आइदर वो डोजी बनेगा या स्पिनिंग टॉप कैंडल स्टिक बनेगा। इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पे स्मार्ट लोगों ने बाय किया है। अब यहाँ पे जो बियर्स होंगे जिन्होंने कोशिश किया था इसको नीचे ले जाकर बंद करने का, नीचे क्लोजिंग देने का, वो यहाँ पे नर्वस हो जाएंगे। उनको लगेगा कि अब यहाँ पे जो ड्राइविंग वो कर रहे थे, जो स्टॉक को नीचे ला रहे थे, अब उनके हाथ से वो छूट रहा है, यानी यहाँ पे बुल्स आ गए हैं। तो वो लोग क्या करेंगे, अपना प्रॉफिट बुक करेंगे, यानी या फिर फ्रेश बाइंग के लिए अपॉर्चुनिटी को ढूंढेंगे। तो जैसे अगला दिन कैंडल ओपन होगा, कैंडल बनेगा, वो गैप अप ओपन होगा। क्यों? क्योंकि जो बियर्स जो अब तक स्टॉक को नीचे ला रहे थे, जो सेल करके बैठे हुए थे, वो लोग अपने पोजीशन को कवर करेंगे, वो लोग बाय करेंगे। इसका रिजल्ट ये होगा कि जो तीसरे दिन कैंडल ओपन होगा वो गैप अप ओपन होगा, जो कंफर्म करेगा कि अब यहाँ से बियर्स खत्म है, अब यहाँ से बुल्स आ गए हैं और स्टॉक में एक रैली आएगी। तो सेम चीज़ आप देखोगे बॉटम में जो है campus activewear में फॉर्म हो रहा है। यहाँ पे ये जो कैंडल मैंने मार्क करके रखा है, ये डोजी है और ये गैप अप ओपन हुआ और उसके बाद से ये लगातार रैली। तो यहाँ पे सारी चीज़ें कंफर्म है कि अब यहाँ पे बॉटम फॉर्म हो चुका है। ओके, तो हमने यहाँ पे ये चीज़ों को देख लिया कि बॉटम फॉर्म हो चुका है, तो स्टॉक का टारगेट क्या होगा। देखो, तो जब भी फॉलिंग वेज बनता है तो हमेशा राउंडिंग बॉटम के साथ आता है। फॉलिंग वेज और राउंडिंग बॉटम ट्विंस हैं जो साथ चलते हैं। तो यहाँ पे अगर हम राउंडिंग बॉटम की बात करें तो यहाँ पे जो टारगेट निकल के आ रहा है वो कितना आ रहा है, तो मैं आपको एक बार राउंडिंग बॉटम दिखा दूँ कि राउंडिंग बॉटम कैसे फॉर्म होता है। राउंडिंग बॉटम कुछ इस तरीके से फॉर्म होगा, इसमें एक डाउन ट्रेंड होगा, उसके बाद एक्युमुलेशन होगा और उसके बाद अप ट्रेंड होगा। तो यहाँ पे जो टारगेट निकल के आ रहा है ये आ रहा है 638 का, जो करेंट मार्केट प्राइस से कितना अपसाइड है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ से लगभग 95% अपसाइड है। अब सवाल आएगा कि मनीष भाई टाइम कितना लगेगा, तो मैं हमेशा बोलता हूँ कि अगर एक्युमुलेशन पूरा हो गया, यानी जो लोग इस स्टॉक को टॉप से नीचे लाकर नीचे बाई कर रहे हैं उनका काम ओवर हो गया, यानी उन्होंने बॉटम में एक्युमुलेट कर लिया, तो पैसे उनको भी बनाने हैं। तो उसके बाद जो अगला स्टेप होता है आंधी। तो यहाँ पे मार्केट में इस तरीके से काम करना है, हमें टेक्निकल सीखना ही पड़ेगा, हमें फंडामेंटल को समझना ही पड़ेगा, हमें जब तक मार्केट को नहीं सीखते हैं पैसे नहीं बनेंगे। अब मैंने इतनी सारी बातें बताई तो अगेन ये कोई बाई और सेल का रिकमेंडेशन नहीं है, आ, सिर्फ आपको इतना बताना है कि स्टॉक मार्केट में पैसे बनते कैसे हैं। Thank you so much.